हेलो फ्रेंड्स, मैं Pankaj, welcome to crazy GK trick. तो फ्रेंड्स देखिए, आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए मैं एक और महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं। देखिए 2021 में विश्व में जितने भी महत्वपूर्ण सम्मेलनों का आयोजन किया गया है, चाहे वह ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड हो, चाहे वह विश्व में शांति स्थापित करने से संबंधित हो, उन सभी सम्मेलन को हम यहाँ पर देखिए एमसीक्यू क्वेश्चन के माध्यम से बहुत ही डिटेल में समझने वाले हैं। तो इसीलिए इस वीडियो को आप ध्यान से एंड तक देखिएगा, ताकि एग्जाम में आपका एक नंबर डेफिनेटली पक्का हो जाए, क्योंकि देखिए आने वाली एग्जाम में एक क्वेश्चन यहाँ से आपसे डेफिनेटली पूछा जाएगा। तो इस वीडियो को आप बिना स्किप किए देखिएगा। और अगर फ्रेंड्स आप इस टॉपिक की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर जाकर आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए क्वेश्चन पर चलते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, 2021 में 13वें ब्रिक्स सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? तो आइए सबसे पहले इस ब्रिक्स सम्मेलन के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए 2021 में जो ब्रिक्स सम्मेलन आयोजित किया गया है, ये इस बार 13वें संस्करण का आयोजन किया गया है, जिसकी अध्यक्षता देखिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई थी। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसकी अध्यक्षता की थी और इसका आयोजन भी भारत में ही किया गया था। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमें आंसर मिल गया, 13वां ब्रिक्स सम्मेलन भारत में आयोजित किया गया है। देखिए ये जो संगठन है इसमें 5 देश मूल रूप से शामिल है, ब्राजील, भारत, रूस, चीन और दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका को देखिए 2010 में इस संगठन में शामिल किया गया है। देखिए 2021 में इसका 13वां जो संस्करण है वो तो भारत में आयोजित किया गया है, लेकिन देखिए जो इसका पहला सम्मेलन था वो 2009 में रूस में आयोजित किया गया था। रूस के येकातेरिनबर्ग में इसके पहले सम्मेलन का आयोजन किया गया था। तो 13वां ब्रिक्स सम्मेलन भारत में आयोजित किया गया है। हाल ही में वैश्विक कोविड नाइन्टीन शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? तो देखिए पूरे विश्व में कोविड नाइन्टीन के प्रति जागरूकता फैलाने और इसके लिए किए जा रहे टीकाकरण के लिए अवेयरनेस लाने के उद्देश्य से वैश्विक कोविड नाइन्टीन शिखर सम्मेलन जो है 2021 में देखिए अमेरिका में आयोजित किया गया है। अमेरिका में देखिए 22 सितंबर 2021 को इस सम्मेलन का आयोजन किया गया है। इस सम्मेलन में भारत की अध्यक्षता भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई थी। और जैसा कि अभी मैंने आपको बताया इसका उद्देश्य क्या है, तो पूरे विश्व में देखिए टीकाकरण के लक्ष्य को पूर्ण करना कोविड नाइन्टीन शिखर सम्मेलन का मूल उद्देश्य है। कहां पर आयोजित किया गया है? अमेरिका में आयोजित किया गया है। ओके, आगे आ जाइए।
हाल ही में अठारहवां भारत अमेरिका आर्थिक शिखर सम्मेलन वर्चुअल माध्यम से कब आयोजित हुआ? तो देखिए 18 भारत अमेरिका आर्थिक शिखर सम्मेलन 15 सितंबर 2021 को आयोजित किया गया था। अब देखिए, क्योंकि इसे वर्चुअली आयोजित किया गया था इसीलिए यहाँ पर पर्टिकुलर प्लेस की बात नहीं की जा रही। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था। अब इसका जो आयोजन है फ्रेंड्स, वो Indo American chambers of commerce के द्वारा करवाया गया है। भारत की ओर से भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस शिखर सम्मेलन को संबोधित किया था। तो इसका आयोजन 15 सितंबर 2021 को वर्चुअली किया गया है। क्लियर? यहां तक आपको सभी क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे फ्रेंड्स। बहुत ही सिंपल और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। आगे बढ़ने से पहले देखिए, आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है फ्रेंड्स। Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर अब आप सभी के लिए देखिए advance maths, MP GK, computer online course, English और रीजनिंग के फुल डिटेल्ड कोर्स अवेलेबल हैं, जहां पर देखिए सभी सब्जेक्ट को बहुत ही ब्रीफली आप सभी के लिए समझाया गया है। अगर आप इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर जाकर इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर देखिए एप्लीकेशन में ही आपको 50% ऑफ सभी कोर्सेज पर मिल जाएगा। तो बिना देर किए आप इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं फ्रेंड्स। हाल ही में 2021 में नाटो शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। इस क्वेश्चन को आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि नाटो के बारे में सभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए 2021 में नाटो शिखर सम्मेलन जो है यह ब्रुसेल्स बेल्जियम में आयोजित किया गया था। तो आंसर ए यहां पर सही हो जाएगा। देखिए ब्रुसेल्स बेल्जियम में इस सम्मेलन का आयोजन 14 जून 2021 को किया गया था और इस बार देखिए 2021 में इस सम्मेलन का ये 31वां संस्करण है। इसके पहले देखिए जो 30वां संस्करण था वो 2019 में लंदन में आयोजित किया गया था। अब क्वेश्चन आता है कि ये संगठन आखिर करता क्या है? तो देखिए नाटो जो है वो एक सैन्य गठबंधन है जिसका उद्देश्य संपूर्ण विश्व की रक्षा के लिए समानता स्थापित करना है। किसका उद्देश्य है ये? नाटो का उद्देश्य है, जिसकी स्थापना देखिए 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनपचास को की गई थी। वर्तमान में नाटो में देखिए टोटल 30 सदस्य देश शामिल है और इसका मुख्यालय भी बेल्जियम के ब्रुसेल्स में स्थित है, जहां पर 2021 में इसके शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है। कहां पर? ब्रुसेल्स बेल्जियम में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, वैश्विक स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो देखिए, संपूर्ण विश्व में हेल्थ सेक्टर के लिए कार्य करने के उद्देश्य से और हेल्थ सेक्टर को बढ़ावा देने के उद्देश्य से इस शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है वो इटली के रोम में किया गया था। इटली के रोम में 21 मई 2021 को इस शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था। इसकी अध्यक्षता देखिए इटली के ही पीएम मारियो ड्रॉगी के द्वारा की गई थी। तो यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको मिल गया कि इटली के प्रधानमंत्री कौन हैं? मारियो ड्रॉगी हैं, जिन्होंने 2021 में वैश्विक स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की थी। देखिए, ये जो शिखर सम्मेलन है जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी का एक विशेष आयोजन है, जिसे इटली के द्वारा यूरोपीय संघ के सहयोग से आयोजित किया गया था। तो कहां पर आयोजित हुआ था फ्रेंड्स? ये इटली में आयोजित किया गया था। तो आंसर सी यहां पर सही हो जाएगा। वर्तमान में 21 से 23 अगस्त 2021 को विश्व जल सम्मेलन 2021 के पांचवें संस्करण का आयोजन कहां किया गया था? तो कहां किया गया था फ्रेंड्स? ये नई दिल्ली में किया गया था। विश्व जल सम्मेलन जो कि देखिए पूरे विश्व में पीने के पानी के प्रति जागरूकता फैलाने और उसे सेव करने की योजना के अंतर्गत आयोजित किया गया था। तो इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया था। और जैसा कि मैंने आपको बताया, इसका उद्देश्य विश्व के सभी देशों में देखिए स्वच्छ एवं सुरक्षित जल की उपलब्धता को सुनिश्चित करवाना है। और इसी उद्देश्य से देखिए हर साल विश्व जल दिवस भी मनाया जाता है। हर साल विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है और इसकी जो शुरुआत है वो 1993 में की गई थी। तो विश्व जल सम्मेलन 2021 की यहाँ पर बात की गई है, तो वो नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसीलिए ध्यान से सुनिएगा इस क्वेश्चन को। हाल ही में कहां पर भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2022 का आयोजन किया जाएगा? तो आइए देखिए, सबसे पहले हम भारतीय विज्ञान कांग्रेस को जान लेते हैं। तो देखिए, भारतीय विज्ञान कांग्रेस जो है वो भारतीय वैज्ञानिकों की एक शीर्ष संस्था है, जिसका उद्देश्य देखिए भारत में विज्ञान को बढ़ावा देना, इनोवेटिव आइडियाज को बढ़ावा देना इस संस्थान का उद्देश्य है। इसकी स्थापना देखिए 1914 में की गई थी और 1914 में ही इसका जो पहला सम्मेलन है वो कोलकाता में आयोजित किया गया था। अब 2022 में देखिए इसके 108वें संस्करण का जो आयोजन है वो पुणे में किया जाएगा, जो कि महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। तो हमें यहाँ पर आंसर मिल गया, भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2022 का आयोजन पुणे में किया जाएगा। अब देखिए, इस सम्मेलन की एक और विशेषता है कि इसे हर साल जनवरी के पहले सप्ताह में ही आयोजित किया जाता है। किसे? भारतीय विज्ञान कांग्रेस की बैठक को। 2022 में इसके आठवें संस्करण का जो आयोजन है वो पुणे में करवाया जाएगा।
विश्व संस्कृत सम्मेलन 2022 के 18वें संस्करण का आयोजन कहाँ किया जाने वाला है? देखिए, भारतीय विज्ञान कांग्रेस की तरह ही ये क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, विश्व संस्कृत सम्मेलन 2022 ऑस्ट्रेलिया के कैनबरा में आयोजित किया जाएगा। ऑस्ट्रेलिया के कैनबरा में 10 से 14 जनवरी 2022 को अगले वर्ष इसका आयोजन किया जाएगा। इसकी जो पहली बैठक है वो 1972 में नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। अब जान लेते हैं कि आखिर ये सम्मेलन है क्या। तो देखिए, विश्व संस्कृत सम्मेलन विश्व के विभिन्न देशों में होने वाला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है। इस सम्मेलन का उद्देश्य विश्व भर में लोगों द्वारा संस्कृत भाषा को बढ़ावा देना, संरक्षित करना और व्यवहार में लाना है। किसका उद्देश्य है ये? विश्व संस्कृत सम्मेलन का। 2022 में ये कहां पर आयोजित किया जा रहा है? तो ये ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जा रहा है। तो आंसर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में जी सेवन सम्मेलन 2021 का आयोजन कहां किया गया है? तो आइए सबसे पहले जी सेवन के बारे में जान लेते हैं कि इस संगठन का कार्य आखिर है क्या। तो देखिए, जी सेवन जो संगठन है वो दुनिया की सात सबसे पावरफुल इकोनॉमी वाले जो देश हैं उनका एक संगठन है। और ये देश कौन-कौन से हैं? तो UK, Canada, France, Germany, Italy, Japan और अमेरिका जी सेवन देशों में शामिल किए जाते हैं। इस संगठन की स्थापना देखिए 1975 में की गई थी और 2021 में जो इसका सम्मेलन आयोजित किया गया है वो यूनाइटेड किंगडम के कॉर्नवाल में आयोजित किया गया है। 2021 में ये इस सम्मेलन का 47वां संस्करण था। कहाँ आयोजित किया गया है? यूनाइटेड किंगडम में। इसके पहले इसका 46वां जो संस्करण था 2019 में फ्रांस में आयोजित किया गया था। अब 2021 में इसे यूनाइटेड किंगडम में आयोजित किया जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। शंघाई सहयोग संगठन सम्मेलन 2021 का 21वां संस्करण कहां पर आयोजित किया गया? तो देखिए, सबसे पहले शंघाई सहयोग संगठन की बात कर लेते हैं। इस संगठन की स्थापना देखिए 15 जून 2001 में की गई थी। किसकी? शंघाई सहयोग संगठन की। यह जो संगठन है एक यूरेशियाई राजनीतिक, आर्थिक और सैन्य संगठन है, जिसका लक्ष्य देखिए यूरोप और एशिया के क्षेत्रों में शांति, सुरक्षा और स्थिरता बनाए रखना है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो बीजिंग में स्थित है। 2021 में इस संगठन के सम्मेलन का आयोजन तजाकिस्तान के दुशांबे में किया गया था। तजाकिस्तान के दुशांबे में अफगानिस्तान की वर्तमान परिस्थितियों और उसके वैश्विक नतीजों पर ध्यान केंद्रित करने के उद्देश्य से इस सम्मेलन का आयोजन किया गया था। कहां पर किया गया है? तजाकिस्तान में किया गया है। तो आंसर बी यहां पर सही हो जाएगा। शंघाई सहयोग संगठन सम्मेलन 2021 तजाकिस्तान के दुशांबे में आयोजित किया गया है।
10 से 12 फरवरी 2021 के मध्य 20वां विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से आयोजित किया गया। इसका मुख्य विषय क्या है? तो देखिए, ये जो शिखर सम्मेलन है एक्चुअल में ये वर्चुअली आयोजित किया गया था। तो देखिए, यहाँ पर स्थान की कोई भी बात नहीं की जा सकती। अब देखिए, वर्चुअली इसे 10 से 12 फरवरी 2021 को आयोजित किया गया था और इसका जो उद्घाटन है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था। 2021 में देखिए, 20वें विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन का जो थीम है वो है हमारे सामान्य भविष्य को पुनर्परिभाषित करना और सभी के लिए सुरक्षित और संरक्षित वातावरण। तो आंसर हो जाएगा आंसर डी, हमारे सामान्य भविष्य को पुनर्परिभाषित करना और सभी के लिए सुरक्षित और संरक्षित वातावरण। ये 20वें विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन की थीम है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो शिखर सम्मेलन है इसका आयोजन the energy and resources institute, जिसे टेरी के नाम से जाना जाता है, इसके द्वारा किया गया था, जिसका मुख्यालय देखिए नई दिल्ली में स्थित है। क्लियर? तो टेरी के द्वारा इस शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जी ट्वेंटी पर्यावरण मंत्री स्तरीय बैठक 2021 में कहां पर आयोजित की गई? तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम जी ट्वेंटी पर्यावरण मंत्री स्तरीय बैठक के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए, ये जो बैठक है 22 जुलाई 2021 को पर्यावरण से संबंधित मुद्दों पर अपने विचार व्यक्त करने के लिए इटली में संपन्न की गई थी। तो यहाँ पर आंसर मिल गया, जी ट्वेंटी पर्यावरण मंत्री स्तरीय बैठक 2021 में इटली में आयोजित की गई थी। अब देखिए, अगर हम जी ट्वेंटी संगठन की बात करें तो इसकी जो स्थापना है वो 25 सितंबर 1999 में अमेरिका की कैपिटल वॉशिंगटन डीसी में की गई थी। और इसका जो पहला सम्मेलन है फ्रेंड्स, वो भी देखिए अमेरिका में ही 2008 में आयोजित किया गया था। तो यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको मिल गया, जी ट्वेंटी की स्थापना 1999 में की गई थी और इसका पहला सम्मेलन 2008 में आयोजित किया गया था। अब देखिए, अगर हम भारत की बात करें तो 1999 में जब जी ट्वेंटी संगठन की स्थापना की गई थी तब से ही भारत इस संगठन का एक सदस्य है। अब देखिए, आगे चलकर दिसंबर 2022 में भारत जी ट्वेंटी की भी अध्यक्षता करने वाला है। तो यहाँ पर देखिए, 2021 में जी ट्वेंटी पर्यावरण मंत्री स्तरीय जो बैठक है वो इस बार इटली में आयोजित की गई है। तो इसे याद रखिएगा, आंसर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे आ जाइए, पहली क्वाड Summit 2021 किस देश में आयोजित की गई? वेरी इंपॉर्टेंट, आने वाली एग्जाम में ये पूछा जा सकता है फ्रेंड्स, इसीलिए इसे ध्यान से सुनिएगा। देखिए, जो पहली क्वाड Summit है वो इस बार अमेरिका में आयोजित की गई है।
अब क्वाड जो समूह है वो नवंबर 2017 में बनाया गया था, जो कि चार देशों का एक संगठन है, जापान, भारत, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका। इन चारों देशों ने मिलकर देखिए हिंद और प्रशांत क्षेत्र को किसी भी बाहरी शक्ति के प्रभाव से मुक्त करवाने के लिए इस संगठन की स्थापना की है। अब देखिए इनडायरेक्टली चीन ही यहाँ पर टारगेट किया गया है, क्योंकि चीन ही एक ऐसा देश है जो कि हिंद और प्रशांत क्षेत्र में बहुत ज़्यादा अशांति फैलाता है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि पहली क्वाड Summit 2021 किस देश में आयोजित हुई है, तो वो कहाँ आयोजित हुई है फ्रेंड्स? अमेरिका में। क्लियर? और क्वाड की स्थापना कब की गई थी? तो 2017 में इसकी स्थापना की गई थी। विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक 2021 किस शहर में आयोजित की जाएगी? तो देखिए विश्व आर्थिक मंच, जिसे WEF के नाम से जाना जाता है, इसकी जो 2021 में वार्षिक बैठक है उसका आयोजन दावोस में किया जाएगा। आइए विश्व आर्थिक मंच के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए ये जो फोरम है ये स्विट्जरलैंड में स्थित एक गैर लाभकारी संस्था है, जिसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के ही जेनेवा में स्थित है। इसका उद्देश्य देखिए विश्व के व्यवसाय, राजनीति और सभी शिक्षित लोगों को एक साथ लाकर वैश्विक, क्षेत्रीय और औद्योगिक दिशा को तय करना है। विश्व आर्थिक मंच की स्थापना देखिए 1971 में की गई थी और जब इसकी स्थापना की गई थी तब इसे यूरोपियन प्रबंधन के नाम से जाना जाता था। कौन सी संस्था है ये? विश्व आर्थिक मंच, जिसकी 2021 में वार्षिक बैठक दावोस में आयोजित की जाएगी। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, सितंबर 2021 को किस देश की अध्यक्षता में सिक्स्थ इप्सा शिखर सम्मेलन 2021 वर्चुअल माध्यम से आयोजित की गई? तो देखिए फ्रेंड्स, छठे इप्सा शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है वो 5 सितंबर 2021 को भारत की अध्यक्षता में वर्चुअली आयोजित किया गया था। तो आंसर मिल गया हमें यहाँ पर, आंसर हो जाएगा इंडिया। छठे इप्सा शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता भारत के द्वारा की गई थी। देखिए इसके पहले जो पांचवा इप्सा शिखर सम्मेलन था वो 18 अक्टूबर 2011 को दक्षिण अफ्रीका के प्रिटोरिया में आयोजित किया गया था। अब देखिए इस संस्था या संगठन का काम क्या है। तो देखिए ये एक विशेष मंच है जो भारत, ब्राजील और दक्षिण अफ्रीका, जो कि तीन अलग-अलग महाद्वीपों के तीन अलग-अलग बड़े लोकतांत्रिक देश हैं, इन सभी की प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं को समान चुनौतियों का सामना करने हेतु एक साथ लाना है। किसका कार्य है ये? इप्सा का कार्य है, जिसका देखिए छठा शिखर सम्मेलन 2021 में वर्चुअली आयोजित किया गया था, जिसकी अध्यक्षता भारत के द्वारा की गई थी। और ये जो संस्था है इसकी स्थापना देखिए 2003 में की गई थी। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इस फैक्ट को भी आप नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं।
मध्य और दक्षिण एशिया कनेक्टिविटी सम्मेलन 2021 किस देश में आयोजित किया गया? तो देखिए, मध्य और दक्षिण एशिया कनेक्टिविटी सम्मेलन 2021 जो है ये उज्बेकिस्तान के ताशकंद में आयोजित किया गया था। उज्बेकिस्तान ने 2021 में इस सम्मेलन की देखिए मेजबानी की थी। तो इसका आयोजन कहाँ किया गया है? उज्बेकिस्तान में किया गया है। देखिए, इस सम्मेलन में अफगानिस्तान के राष्ट्रपति अशरफ गनी और भारत के जो विदेश मंत्री है डॉक्टर एस जयशंकर, इनके साथ साथ 40 से अधिक देशों और 30 से अधिक संगठनों के प्रतिनिधियों ने इस सम्मेलन में भाग लिया था। अब क्वेश्चन आता है कि यह सम्मेलन क्यों आयोजित किया गया था? तो देखिए, मध्य एशिया और दक्षिण एशिया के बीच ऐतिहासिक संबंधों को मजबूत करने के लिए इस सम्मेलन का आयोजन 2021 में उज्बेकिस्तान में किया गया है। आसियान Summit 2021 का आयोजन वर्चुअल किया गया। यह आसियान Summit का कौन सा संस्करण था? तो देखिए, आसियान जो है ये दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का एक क्षेत्रीय संगठन है, जो कि देखिए एशिया और प्रशांत महासागर के जो देश हैं उनके बीच बढ़ते हुए तनाव में राजनीतिक और सामाजिक स्थिरता को बढ़ावा देने के लिए स्थापित किया गया था। तो एशिया और प्रशांत महासागर के देशों के मध्य में देखिए शांति स्थापित करने के लिए आसियान का गठन किया गया था और इसका जो गठन है वो 1967 में किया गया था और इसका मुख्यालय वर्तमान में इंडोनेशिया के जकार्ता में स्थित है। अब देखिए, सबसे पहली जो आसियान Summit आयोजित की गई थी वो 1976 में इंडोनेशिया के बाली में आयोजित की गई थी। अब 2021 में देखिए इसके 38वें और 39वें सम्मेलन का आयोजन एक साथ किया गया है, क्योंकि देखिए कोविड नाइन्टीन क्राइसिस के कारण लास्ट बार इसे आयोजित नहीं किया गया था। तो अब 38वां और 39वां जो सम्मेलन है इसे एक साथ आयोजित किया गया है। तो आंसर डी यहां पर सही हो जाएगा। 2021 में आसियान की 38वीं और 39वीं बैठक को एक साथ आयोजित किया गया है। एपेक एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग संगठन 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? तो 2021 में देखिए एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग संगठन का जो आयोजन है वो न्यूजीलैंड में किया गया था। तो आंसर बी हो जाएगा। देखिए, एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग जो है एक क्षेत्रीय आर्थिक समूह है, जिसे शॉर्ट में एपेक के नाम से जाना जाता है, जिसकी स्थापना देखिए 1989 में ऑस्ट्रेलिया में की गई थी और यह संगठन एक समृद्ध क्षेत्रीय अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहित करने के लिए स्थापित किया गया था। तो एपेक की स्थापना कब की गई थी? 1989 में। अब 2021 में जो इसका सम्मेलन है वो ऑकलैंड में आयोजित किया गया है, जो कि न्यूजीलैंड में स्थित है। तो यहाँ आंसर हो गया क्या? न्यूजीलैंड। और देखिए एपेक का वर्तमान में मुख्यालय पूछा जाए तो वो सिंगापुर में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पी फोर जी शिखर सम्मेलन 2021 किस देश में आयोजित किया गया? तो आइए सबसे पहले इस शिखर सम्मेलन के बारे में जान लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, पूरी दुनिया को कोविड नाइन्टीन को हराने और सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के उद्देश्य से इस सम्मेलन का आयोजन किया गया है। पी फोर जी शिखर सम्मेलन जो है वो सरकारों, व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों और नागरिक समाज को जोड़ने का एक आर्थिक मंच है। 2021 में देखिए इसका आयोजन जो है वो दक्षिण कोरिया के सियोल में किया गया था। तो आंसर हो जाएगा दक्षिण कोरिया। पी फोर जी शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन दक्षिण कोरिया में किया गया है। कोप 26 जलवायु सम्मेलन 2021 किस स्थान पर आयोजित किया गया? तो देखिए फ्रेंड्स, वर्ष 2021 में कोप 26 जलवायु सम्मेलन ग्लासगो में आयोजित किया गया है। ग्लासगो जो कि स्कॉटलैंड में स्थित है। तो आंसर ए हो जाएगा। कोप 26 जलवायु सम्मेलन ग्लासगो में आयोजित किया गया है। अब देखिए कोप के सदस्यों के द्वारा सबसे पहली जो बैठक थी वो 1995 में आयोजित की गई थी। 1995 में पहली बैठक का आयोजन जर्मनी के बर्लिन में किया गया था और 2019 में देखिए जो इसकी 25वीं बैठक थी वो स्पेन के मैड्रिड में आयोजित की गई थी। अब देखिए 2021 में इसका जो 26वां सम्मेलन है वो ग्लासगो स्कॉटलैंड में आयोजित किया गया है, जो कि जलवायु परिवर्तन और जलवायु में हो रहे बदलाव पर विचार व्यक्त करने के लिए हर साल आयोजित किया जाता है। क्लियर? इसके बाद सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, विवाटेक सम्मेलन 2021 जो पेरिस में आयोजित किया गया था वह कौन सा संस्करण था? तो देखिए यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट तो हमको मिल गया कि विवाटेक सम्मेलन का आयोजन कहां किया गया था। तो 2021 में कहां किया गया था? पेरिस में किया गया था। अब 2021 में देखिए ये इसका पांचवा संस्करण था जो 16 से 19 जून का आयोजित किया गया था। अब विवाटेक है क्या? तो देखिए विवाटेक यूरोप में सबसे बड़े डिजिटल और स्टार्टअप इवेंट्स में से एक है, जो कि देखिए 2016 से हर साल पेरिस में आयोजित किया जाता है। तो हर साल इसका आयोजन पेरिस में ही किया जाता है। 2021 में ये इसका पांचवा संस्करण था। तो आंसर बी यहां पर सही हो जाएगा। क्लियर? तो देखिए फ्रेंड्स यहां पर 21 मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सम्मेलन है जो कि 2021 में वर्ल्ड में आयोजित किए गए हैं, उन सभी पर हमने बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया है और आई होप आपको सभी सम्मेलन बहुत ही अच्छे से समझ में आ गए हैं। अगर आपको इस टॉपिक में कोई भी डाउट हो फ्रेंड्स तो एक बार फिर से इसे रिवाइंड करके जरूर देख लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।